सर्दियां जा चुकी हैं तो अब ये जो भारी भरकम कम्बल हैं इसको हम कैसे धुल के रखें ताकि हमारे जब हम ठंडी में निकालें तो ये बहुत अच्छे से हमारे साफ़ सुथरे मिले हमको। तो आज हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं कि भारी कम्बल को हम किस तरह से धुलें और किस तरह से रखें। तो welcome back to my channel. आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे। तो चलिए हम आज रोज़ की तरह लेकर के आए हैं, बहुत ही यूज़फुल टिप्स है, इसको आप ज़रूर अपनाइए क्योंकि सर्दियाँ जा चुकी हैं, अब कम्बल का कोई काम नहीं है। तो इसको हमें ऐसे ही अगर रख देते हैं तो सर्दियों में धूप कम होती है, जिससे कि हमारा धुलने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। तो सबसे पहली टिप्स हमारी है, जैसे हल्दी का डब्बा होता है जिसमें हम हल्दी पाउडर रखते हैं, उसमें अगर डायरेक्ट हल्दी ऐसे हल्दी डाल देते हैं तो इसमें हमारा डब्बा एकदम येलो हो जाता है, हल्दी का कलर चढ़ जाता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, 2-3 बूंद इसमें सरसों का तेल डाल देंगे और डालने के बाद में हम पूरे डब्बे में इस तरह से फैला देंगे। मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ 2-3 बूंद डालना है। अगर कहीं गलती से ज़्यादा हो जाए तो उसको आप किसी भी कागज़ से या किसी चीज़ से सूखा कर लें, क्योंकि बहुत ज़्यादा तेल नहीं चाहिए और बस मामूली सा तेल इसमें लगा लेना है। इससे आप देखेंगे जैसे ज़्यादा हो गया है तो हम कागज़ से भी इसको कम कर सकते हैं। कागज़ में सारा तेल देखिए निकल जा रहा है। अब इसी में हम पूरा कागज़ में निकाल देते हैं तेल को। बस इसमें लगाना है, चाहे हाथ में ले करके तेल को बस डिब्बे में लगा दीजिए चारों तरफ। इससे होगा क्या, हमारे जो दाग हैं हल्दी के वो बिल्कुल भी डब्बे में नहीं लगेंगे। जब भी आप हल्दी का डब्बा खाली करके साफ़ करना चाहें तो तुरंत साफ़ कर सकते हैं और आपके डब्बे में बिल्कुल भी नहीं लगेगा। मैं इसी तरह स्टोर करती हूँ। तो देख सकते हैं मेरे डब्बे में बिल्कुल भी कलर नहीं है हल्दी का। अब चलिए हम हल्दी पाउडर इसमें भर देते हैं। उसके बाद में आप कभी भी हल्दी के डब्बे में रखें, चाहे कांच का हो या प्लास्टिक का डब्बा हो, जिसमें भी रखें तो सबसे पहले उसमें थोड़ा सा ऑयल ज़रूर लगा लें। हाँ, आप लोग कहाँ कहाँ से वीडियो देख रहे हैं, किस गांव किस शहर से, मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और अपनों के साथ शेयर करना। तो इस तरह से हम देखिए सारी हल्दी को इस डब्बे में रख करके और फिर इसमें हम एक चम्मच डाल करके रख देंगे, ताकि जब भी हमें यूज करना हो तो बार बार हमें चम्मच लेने की आवश्यकता ना पड़े और इसी में हमारा चम्मच पड़ा रहेगा। तो देख सकते हैं साइड में आपको लग रहा होगा कि हल्दी चिपक गई है, लेकिन उसको जैसे ही हम किसी चीज़ से, कपड़े से या हाथ से ही पोंछेंगे, साफ़ करेंगे तो तुरंत डब्बा हमारा एकदम क्लीन मिलेगा आपको, बिल्कुल भी डब्बे में दाग हल्दी के नहीं मिलेंगे। उम्मीद करती हूँ आज की टिप्स आप लोगों को ये ज़रूर पसंद आएगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना और अपनों के साथ शेयर करना। तो इस तरह से ढक्कन लगा करके आप डब्बे को रख दीजिए। अब जैसे हाथ में लगा है तो ये तो थोड़ा बहुत ऊपर से दिख रहा है, लेकिन इसको कपड़े से साफ़ करने पे आपके डब्बे में दाग नहीं दिखाई देंगे।
अगली टिप्स हमारी बहुत ही यूज़फुल है, क्योंकि सर्दियां जा चुकी हैं। अब ये जो भारी भरकम कम्बल हैं, यही होता है कैसे रखें, कहाँ रखें, जिससे कि हमारे कम जगह में हमारे कम्बल ढेर सारे रख जाएं, क्योंकि कम्बल इतने ज़्यादा वज़न होते हैं, अगर इसको हम डायरेक्ट पानी में डाल करके धुलते हैं तो बहुत वज़न होता है, इसको निकालना कठिन होता है, अकेले तो नहीं होता है। मोटा कम्बल जो होता है उसको धुलने में बहुत ही दिक्कत आती है, या तो हम लॉन्ड्री में देते हैं धुलने के लिए तो उसमें पैसे लगते हैं, और घर में अगर हम धुलेंगे तो ये सिर्फ 5 रुपये में हमारा कम्बल धुल के और तैयार हो जाएगा, अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो वाशिंग मशीन हर घर में होती है, आप इसमें पानी भर लीजिए, पानी बराबर मात्रा में भरना है, पानी कम नहीं करना है, मतलब जितना पानी हम कपड़ों में डालते हैं उससे थोड़ा सा ज़्यादा। अब 2 पैकेट ईजी का ले लीजिए और ईजी इसी पानी में पहले डाल करके अच्छे से मशीन को चला दीजिए। ईजी पूरे तौर से पानी के अंदर घुल जानी चाहिए, जिससे कि हमारे कम्बल धुलने में बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा और तुरंत कम्बल धुल जाता है। एक बार चलाइए और आपके कम्बल बहुत जल्दी साफ़ हो जाता है। तो आप भी इस ट्रिक को अपना करके अपने भारी भरकम कम्बल को लॉन्ड्री में ना दे करके अपने घर में धुल सकते हैं। अगर डबल बेड का बहुत मोटा कम्बल है तब तो आप नहीं धुल सकते हैं, लेकिन अगर पतला है मेरा तो ये देखिए है डबल बेड का ही, लेकिन काफ़ी मोटा है, फिर भी मैं इसमें आपको धुल के दिखाती हूँ। मशीन में कोई दिक्कत नहीं आती है और हमारा कम्बल भी अच्छे से साफ़ हो जाता है, क्योंकि वज़न कम्बल होते हैं, इनको उठाने में हम औरतों के बस का नहीं होता है। तो इस तरह से हम डाल करके और इसमें अब मशीन को हम चला देंगे। एक बार चलाना है, ज़्यादा नहीं चलाना, बस यही इसमें ध्यान रखना है कि इसको हमें बार बार नहीं चलाना है, बस एक बार इसको चला देंगे और फिर हमारा कम्बल जितनी भी गंदगी होगी वो सारी बाहर हो जाएगी। तो इस तरह से देख सकते हैं, सिर्फ 15 मिनट के लिए चलाना है और देखते ही देखते देखते ही देखते आपका कम्बल जितना भी गंदगी है सारी निकल गई। तो चलिए अब इस पानी को हम निकाल के और 2-3 पानी से अच्छे से इसी मशीन में ही हम उलट पलट करके निकाल देंगे, ताकि हमारा जो है गंदगी सारी, एक जितना गंदा पानी है वो सब बाहर हो जाए। अब चलिए पानी को हम ड्रेन कर देते हैं और ड्रेन करने के बाद में फिर से इसमें पानी हम 2-3 पानी से अच्छे से वॉश करना है, क्योंकि पानी अच्छे से जब तक नहीं हम डालेंगे तो इसमें गंदगी बराबर निकलती रहती है, क्योंकि कम्बल ऐसी चीज़ है जो बार बार तो नहीं धुला जाता है, बस यही है जब रखना होता है तभी हम धुलते हैं। तो देख सकते हैं कम्बल हमारा एकदम साफ़ हो चुका है। अब चलिए इसको हम डाल देते हैं ड्रायर में, जिसमें सूखने वाला है उसी में डाल करके इसको हम सुखा लेंगे। अगर बहुत ज़्यादा बड़ा है, आपको लगे कि ड्रायर में नहीं आता है, तो आप इसको किसी मोटी लकड़ी रख करके मशीन के ऊपर और उसी में बीच में टांग दीजिए और सारा पानी निचोड़ने के बाद में आप इसको धूप में डाल देंगे तो आपका कम्बल बिल्कुल साफ़ हो जाता है और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता।
दूर से दिखाओ कि पूरा दिखाई हो। बस बंद कर।
तो देखिए मेरा कम्बल एकदम सूख गया है। इसको मैंने सिर्फ 2 मिनट के लिए चलाया था सुखाने के लिए, ड्राई ड्राई, और उसके बाद धूप में डाल करके अच्छे से सुखा दीजिए। तो मैं धूप में डाल दी थी, धूप काफ़ी अच्छी होती है इस समय, तो कम्बल धुलने के लिए बहुत अच्छी धूप है। तो देख सकते हैं कितना अच्छे से हमारा कम्बल एकदम चमक गया है, एकदम नया जैसा हो गया है। अब चलिए इसको हम रखेंगे कैसे। आप लोग सोच रहे होंगे कि इसको अगर हम ऐसे ही बेड में डाल देते हैं तो हमारे कम्बल चाहे जितना धुले हों लेकिन फिर भी ये गंदे हो ही जाते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले तो इसको अच्छे से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद में हम ऐसी जगह रखेंगे जाके ताकि ये हमारा कम्बल बिल्कुल भी गंदा ना हो। और देख सकते हैं कितने अच्छे से क्लीन हुआ है और आपका कम्बल बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, रोएँ भी नहीं निकलेंगे। आप एक बार ज़रूर इस तरह से धुल के देखना और मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो देखिए 4 परत में मैंने कर दिया है। अब इसको हम 3 परत में इस तरह से फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद में हमारे घर में पिलो के कवर बहुत सारे पड़े रहते हैं, जो कि पूरा चादर फट जाती है, उसके बाद में पिलो कवर हमारे ऐसे ही रखे रहते हैं। अब इनको हम यूज में लाएंगे। तो ये बड़ा पिलो कवर है क्योंकि हमारा डबल बेड का कम्बल है तो उसके लिए हमें पिलो कवर भी बड़ा होना चाहिए। तो ये पिलो कवर बहुत बड़ा है। अब हम इसी के अंदर देखिए इसी नाप से हमने कम्बल को फोल्ड किया है। ये हमारे कवर में आराम से आ जाएगा। तो इस तरह से आप रखेंगे तो आपका कम्बल ख़राब भी नहीं होगा और आपकी एक पिलो बनके तैयार हो जाएगी। ये काफ़ी सॉफ्ट होता है कम्बल, जिससे कि हमारे तकिया का काम करेगा और आप इसको तकिया बना सकते हैं। इसका ऊपर से ये जो सिरा है इसको आप सुई धागे से सिल दीजिए और सिलने के बाद में आप देखेंगे आपका कम्बल ऑर्गेनाइज भी हो जाएगा। और जैसे 2-4 मेहमान आ जाते हैं अचानक से तो हमारे पास पिलो नहीं होती है, तो इस तरह से आप गर्मियों में पिलो बना करके रख सकते हैं और अपने कम्बल की सुरक्षा भी कर सकते हैं। तो इस तरह से इस पर हम सुई से सिल देंगे और उसके बाद में आप देखेंगे आपके कम्बल बिल्कुल सही सलामत रहेंगे और अगली ठंडी में आप जब निकालेंगे तो बिल्कुल वैसे ही निकलेंगे, आपको ना धुलना पड़ेगा ना सुखाना पड़ेगा। उम्मीद करती हूँ आज की हमारी ये छोटी सी टिप्स आप लोगों के लिए ज़रूर यूजफुल रहेगी और अपनों के साथ शेयर ज़रूर करना ताकि हर कोई इसका लाभ ले सके। मैं बार बार कहती हूँ आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। आप लोग देखते तो हैं लेकिन लाइक नहीं करते हैं, लाइक करने में आप लोगों का कुछ भी नहीं जाता है, तो प्लीज़ एक बार लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद, फिर मिलेंगे।